कि फिर से दो मेथड आज के भी वीडियो में जॉइन और टूस्ट्रिंग एरे की मेथड से एरे अब्जेक्ट की चलो स्टार्ट कर देते हैं दोक्यमें डॉकमें डॉट या फिर एक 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 एक्सटा वेरीबल आज ले लते हैं है पर गशी तानिग में जो इसमें तो पर्हेंगे इसमेंनों तूल्टी पहे उसमें तो में कोई भी आर्गिमेंट नहीं लिखनी है अब यह क्या करेगा मेरी एरेस की सभी वैल्यू को कोमा सेपरेटेड कि एरे में वो कंवर्ट करके स्ट्रींग में वेरियबल में स्टोर कर देगा तो अब मैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट में लिखता हूं देखिए निऊचे के लिए मैं क्या करता हूं यहां पर मैं लिखता हूं तो देखिए आप इहां पर देख सकते वारेय調 की । स्ट्रिंग अब new colors की जगह पर मैं लिखता हूँ colors आप देख सकते हैं object तो मेरा जो resultant variable है वो string में store होता है ठीक है यह confirm हो गया अब दूसरी method join save किया यहापर मैंने refresh किया no output change confirmation के लिए type click देते है type of refresh करता हूँ यह भी string है दोनों में difference क्या है कि two string में यहाँ पर हम कोई user defined separator नहीं लिख सकते लेकिन join में अगर मुझे कोई separator अगर specify करना है तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ माल लीजिए मुझे space चाहिए comma as a separator नहीं चाहिए तो अब मैं refresh करता हूँ output को यहाँ पर type of में निकाल देता हूँ सिर्फ उसे display करता हूँ तब देखिए जो पहले कोमा कोमा आता था अब वो कोमा निकल गया है बीच में space आ गई है जरूर नहीं है कि आप space के साथ कोमा रखना है तो वो भी आप पर है जो आप double quotes में single quotes में as a string join में देगे वो दो value के बीच में आ जाएगा ठीक है तो यह दो method सी array की इस वीडियो में सिफ इतना ही वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धनियवाद